Hello friends, welcome to VFX pipeline channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Blueprints के बारे में। हम लोग सीखेंगे कि Blueprints कैसे क्रिएट किए जाते हैं और बहुत ही आसान है दोस्तों। आप मेरे को पता है बहुत सारे लोग, आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं ना, ब्लूप्रिंट का नाम सुनते ही लगता है कि अरे बाप रे ये क्या चीज है यार, पता नहीं हमारी समझ में आएगा कि नहीं आएगा। पर अगर आप इस पूरे वीडियो को देख लोगे तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि आपका ब्लूप्रिंट का कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। मैं आपको बहुत ही बेसिक से बताऊंगा, अगर आपने अपनी लाइफ में कभी प्रोग्रामिंग नहीं करी ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ब्लूप्रिंट एक्चुअली में प्रोग्रामिंग ही होती है बट विजुअल वे में की जाती है। अभी अनरियल वाले जिस तरीके से इसका डिस्क्रिप्शन देते हैं, यानी एपिक के जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें ये एक विजुअल स्क्रिप्टिंग, अ, अ, मतलब सिस्टम है जो कि जिसके अंदर आप विजुअली नोड्स क्रिएट करते हो और अल्टीमेटली आपका सी प्लस प्लस का कोड क्रिएट हो जाता है। ठीक है, टेक्निकली मैं ज्यादा जाऊंगा ही नहीं, मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इसको यूज कर सकते हो। एक एग्जांपल भी दूंगा आपको और ये सारा यूआई भी पूरा क्लियर कर दूंगा। चाहिए तो हम इसको दो पार्ट में बना लेंगे, एक में पहले आपको पूरा इंट्रोडक्शन दे देता हूं बेसिक का और दूसरे में एग्जांपल क्रिएट करता हूं। पर आप दोनों वीडियो देख लेना। और प्रीवियस जितने भी वीडियोस आपने देखे हैं, आपने काफी अप्रिशिएट किया, लाइक भी कर रहे हो, अच्छे अच्छे कमेंट्स भी कर रहे हो, तो आपको पसंद आ रहे हैं, तो यार ऐसे वीडियो और बनाने का मन कर रहा है ना आप लोगों के लिए। ठीक है, तो फिर अब फटाफट से मैं चलता हूं, ये खतरनाक वाली विंडो को अभी बंद कर देता हूं और चलता हूं, एक पहले एग्जांपल दिखा देता हूं ताकि आपको पता रहे कि आप क्या बनाने वाले हैं। देखो, सबसे पहली चीज, अल्टीमेटली इस पूरे वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी डीसीसी एप्लीकेशन से मॉडल को अनरियल में लाके और उसको ब्लूप्रिंट क्रिएट कर सकते हो उसका। फॉर एग्जांपल देता हूं मैं आपको, माया में एक मॉडल बनाया, बहुत ही सिंपल सा मॉडल है, इसके अंदर कुछ नहीं है यार, एक क्यूब बना के और उसको बस एक यहाँ पे डोर बना लिया, फोर प्रेस करके फाइव प्रेस करके मैं आपको दिखा देता हूं। तो ये एक तरीके से एक छोटा सा एक स्टोर टाइप का बनाया है, शॉप टाइप का बनाया है और अपन ब्लूप्रिंट क्रिएट करेंगे इसके अंदर। जैसे ही बंदा हमारा इसके सामने आएगा ये डोर अपने आप ओपन हो जाएगा, ऐसे स्लाइड हो जाएगा ये। ठीक है ना, बहुत ही सिंपल सा मॉडल है। यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट करने के बाद में इसको यहाँ पे लेके आएंगे और इसकी कुछ रेसिपी पकाएंगे इसके अंदर की इसको कैसे किया जाता है। मैं आपको फाइनल प्रोडक्ट एक बार दिखा देता हूँ। जैसे ये हमारे स्टोर्स यहाँ पे आ चुके हैं और ये बंदा जैसे ही जाएगा ना, ये देखो लाइट भी जलेगी, स्टोर भी खुलेगा, अंदर भी जा सकता है उसके। देखो वॉल के अंदर नहीं जा रहा, लेकिन जैसे ही नजदीक में आएगा स्टोर ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जाएगा एक डिफरेंट कलर की लाइट आएगी, बट प्रोसीजर वही रहेगा और सेम यहां पे भी ऐसे ही काम करेगा। ठीक है ना, तो अगर आप ये पूरा वीडियो देखोगे और स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि देखो ब्लूप्रिंट में छोटी-छोटी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट रखती हैं। ठीक है ना, तो अगर आपने इसको स्किप कर दिया, यूट्यूब में चेक करके आए ना लोग क्या नेक्स्ट नेक्स्ट ये वो बटन है ना, एरो बटन, इसको दबाते रहते हैं, कहते हैं यार बस जल्दी जल्दी सीख जाए, ऐसा नहीं होता। ठीक है, बाकी की चीजें आप सीख लो अनरियल की, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ब्लूप्रिंट वाला जो वीडियो है ना आप इसको स्किप मत करना, नहीं तो फिर आप समझ नहीं पाओगे और आप खामखा में डिसलाइक करके जाओगे और उल्टे पुल्टे कमेंट करोगे कि यार हमें समझ में नहीं आया। ऐसा प्लीज मत करना। ठीक है, चलो तो फिर आप शुरू करते हैं इसके इंटरफेस से। तो सबसे पहले ब्लूप्रिंट होता है क्या, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ब्लूप्रिंट एक तरीके से प्रोग्रामिंग ही आप कर रहे हो, बट एक विजुअल वे में कर रहे हो। चीजें क्या है, आपको सिंटैक्स की टेंशन नहीं है, आपको लाइन कौन सी लाइन में एग्जीक्यूशन हो रहा है आपका उसका टेंशन नहीं है, कोड कंपाइलिंग की टेंशन नहीं है। ये सारा का सारा काम अनरियल अपने आप कर लेता है बैकएंड में। आपने क्या करना है, सिर्फ नोड्स को लेके कनेक्ट करना है। पर नोड्स किस तरीके से क्रिएट करना है उसका एक सिंपल सा लॉजिक है। अगर आपने बस उसको समझ लिया ना तो बस आपका काम हो गया। तो सबसे पहले अगर आपको ब्लूप्रिंट क्रिएट करने हैं तो कैसे क्रिएट कर सकते हो? देखो, ब्लूप्रिंट क्रिएट करने के लिए आप जो अपना कंटेंट ब्राउजर है यहाँ पे राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिखा रहेगा ब्लूप्रिंट क्लास। आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपकी एक पेरेंट विंडो आएगी। मैं इसको बताऊंगा बाद में, लेकिन पहले आप कैसे क्रिएट कर सकते हो तो यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ से ब्लूप्रिंट क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, आप राइट क्लिक करके, क्योंकि ये तो आपका जो बेसिक एसेट है वो दिए हुए हैं, लेकिन आप यहाँ पे एक कॉन्टेक्स्ट मेन्यू में है ब्लूप्रिंट्स, यहाँ पे भी आके आप इस पे क्लिक करो या ऊपर क्लिक करो, बात एक ही है, वो भी क्लिक करके आपको यही पेरेंट क्लास पूछेगा। फिर बता रहा हूं, अभी कंफ्यूज मत होना, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि कैसे कैसे क्रिएट होती है। तो राइट क्लिक मेन्यू में आपको दिख गया, उसके बाद में यहाँ पे ऐड दिख रहा है, ऐड के अंदर भी वही आ गया। अब ये क्या है बेसिकली जो कॉन्टेक्स्ट मेन्यू, मतलब जो राइट क्लिक करके जो मेन्यू आता है ना, ये वही है, बस एक बटन दे दिया है। किसी को प्रॉब्लम हो रही है राइट क्लिक नहीं करना तो यार यहाँ पे ऐड कर लो, ठीक है ना। बाकी इतना कुछ नहीं है उसके अंदर। एक आता है आपके टॉप पे, यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट ब्लूप्रिंट, यहाँ पे तो आप यहाँ से ये जो आपका टूल बॉक्स है ऊपर, यहाँ पे से आप क्रिएट कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल ये क्यूब ले लेता हूं, इस क्यूब को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूं जस्ट फॉर डेमो। आप जैसे ही एफ प्रेस करके इसके पास आएंगे और आपको ब्लूप्रिंट क्रिएट करना है इस ऑब्जेक्ट, इस एक्टर के साथ में, ठीक है। अनरियल में एक्टर बोलते हैं क्योंकि जो भी चीजें व्यूपोर्ट में है, प्लेसेबल है, मूवेबल है, उनको एक्टर बोलते हैं। देखो स्टैटिक मैश एक्टर आ गया, ठीक। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे देखा ना ब्लूप्रिंट, इसका जो डिटेल पैनल है, डिटेल पैनल के अंदर ब्लूप्रिंट ऐड स्क्रिप्ट यहाँ पे क्रिएट करोगे तो यहाँ पे भी आप उसको ब्लूप्रिंट क्रिएट हो जाता है। बस होता है उसमें सिंपल सा ये है कि बस क्रिएट हो जाएगा, प्लस ये रेफरेंस भी हो जाएगा। अगेन ये कंफ्यूजिंग हो गया, ध्यान मत दो बिल्कुल। आपने देख लिया कैसे कैसे क्रिएट होते हैं। अब चलते हैं सबसे पहले और सबसे इजीएस्ट वे से ब्लूप्रिंट को क्रिएट करने का फंडा, ब्लूप्रिंट क्लास क्रिएट करते हैं। अब जब भी आप इसको क्रिएट करते हो ना, यहाँ पे आपसे पूछता है पेरेंट क्लास। देखो दोस्तों, यहाँ पे आप प्रोग्रामिंग का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ लो, ठीक है। सी प्लस प्लस एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर सभी ऑब्जेक्ट्स होते हैं। यहाँ पे जब भी आप कोई क्लास क्रिएट करते हो और अगर आपको उसके अंदर कुछ फंक्शनैलिटी ऐसी है जो इनहेरिट करनी है किसी पेरेंट क्लास से, तो आप उसके लिए पेरेंट क्लास क्रिएट करते हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आपने कार बनानी है, ठीक है, अगर आपको कार बनानी है और कार का इंजन अगर आपको चाहिए तो एक तरीका तो ये है कि आप इंजन की जो पूरे कोड है वो फिर से लिख दो, या फिर ये कि किसी ने अगर आपने या किसी और डेवलपर ने इंजन का एक कोड बना के रखा हुआ है, एक, एक, एक क्लास बना के रखी हुई है, तो आपने सिर्फ वो क्लास को अपनी क्लास में इनहेरिट कर लेना और आपकी इंजन की प्रॉपर्टीज आपकी कार में आ जाएंगी, ठीक है।
अब ये पेरेंट और चाइल्ड का जो फंडा है वो सिंपल सा यही है कि भाई मेरे को बनाना है एक एक्टर जिसको मैं प्लेस कर सकूं अपने ब्लूप्रिंट के अंदर, और एक्टर से रिलेटेड जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं या जितने भी ऑप्शंस हैं वो मेरे को मिल जाएं। इसके लिए आपने क्या करना है, एक पेरेंट क्लास पिक करनी है। 99.99% आपको सिर्फ एक्टर ही क्लिक करना है, बाकी की चीजें जब आप गेम वेम बना रहे हो तब आपको बहुत, तब उस लेवल पे काम में आएगी। तो फिलहाल के लिए मैं आपको सिर्फ इतना ही बता रहा हूं कि आप सिर्फ एक्टर को क्लिक कर दीजिए, और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको पूछेगा भाई आपका ब्लूप्रिंट का नेम क्या देना है। अगर आप नेम नहीं दे पाए हो तो कोई बात नहीं, आप F2 press कर दीजिए और यहाँ पे नाम दे दीजिए this is my demo BP. और जब भी आप स्टार्ट करो ना तो स्टार्ट बीपी से करो, क्योंकि ये एक नेमिंग कन्वेंशन है, बना दिए तो यूज करो। उससे क्या है ना, सर्च कर सकते हो आप आराम से। जैसे बीपी करके सर्च करोगे ना, जैसे यहाँ पे जाके और बीपी, तो आपके सारे ब्लूप्रिंट्स आ जाएंगे आपके। इसलिए कहते हैं बीपी शॉप, बीपी डेमो, ये सब आ गए ना, ठीक है। अब ये मैंने बीपी डेमो क्रिएट किया है तो इसको ओपन करता हूं। तो देखो जब भी आपने कोई नया ब्लैंक ब्लूप्रिंट क्रिएट करोगे तो आपके सामने ये यूआई खुलेगी। और देखो कोई भी सॉफ्टवेयर अगर आप सीख रहे हो तो सबसे बड़ी समस्या क्या होती है पता है, इन यूआईज के मेन्यूज के ऑप्शंस क्या है, ये एकदम से इतनी सारी चीजें सामने आ गई और वो एकदम से कंफ्यूज कर देती है। ट्रस्ट मी यार, ये जितने ऑप्शन आपको दिख रहे हैं ना, इसमें से मुश्किल से 50% तो ऐसे हैं जो आप कभी यूज ही नहीं करोगे, आपके यूज के भी नहीं होंगे, ठीक है। तो उनको तो जाने दो, हम सिर्फ वहां फोकस करते हैं जो कि हमें सबसे ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है जिनकी। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले यह समझना है कि भाई बेसिक टर्मिनोलॉजी को भी समझो Unreal Engine के अंदर। अभी कोई आपका साथ आपका फ्रेंड बैठा हुआ है जो कि एक्सपर्ट है Unreal Engine में और Blueprints में, वो आपको कह रहा है कि यार एक काम कर, एक कंपोनेंट ऐड कर दे, तो आपको पता होना चाहिए कि कंपोनेंट कहां पे ऐड होता है। अगर वो आपको पूछ रहा है कि भाई एक वेरिएबल क्रिएट कर दे इसके अंदर, बोला गया कि यार आप इसके अंदर एक मैक्रो क्रिएट कर दे, तो वो सब कैसे क्रिएट होंगी, वो होते क्या है और है कहां पे, तो वो चीजें हम यहाँ पे देख रहे हैं। सबसे पहले एक विंडो रहती है इसके अंदर, कंपोनेंट विंडो। इस कंपोनेंट विंडो के अंदर मैं आपको कैसे क्रिएट करना है वो भी बताऊंगा। पहले कंपोनेंट विंडो आपकी आ गई यहाँ पे लेफ्ट में टॉप पे, उसके नीचे आता है माई ब्लूप्रिंट। माई ब्लूप्रिंट के अंदर आप वेरिएबल्स क्रिएट कर सकते हो, फंक्शंस क्रिएट कर सकते हो और ग्राफ क्रिएट कर सकते हो। और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप प्रोग्रामर हो ही नहीं, ठीक है, तो इसलिए ये वेरिएबल्स क्या होते हैं और फंक्शंस क्या होते हैं, बस थोड़ा सा टाइम दो, मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। पर ये यहां पे क्रिएट होते हैं, ठीक है। उसके बाद में आता है आपका ये टूल बार, जो सब जगह है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, आएगा यूज कंपाइल और सेव करने के यही दो बटन दबाते हैं यहाँ पे, और कोई बटन नहीं दबाते, खाम खां की चीजें हैं ये, समझ गए। उसके बाद में आता है यहाँ पे डिटेल पैनल। जब भी कोई आइटम आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे कंपोनेंट में तो उसकी डिटेल प्रॉपर्टी यहाँ पे आ जाएंगी और आपको देखने को मिलेगा। इधर आपको मिलता है एक छोटा सा व्यू पोर्ट, छोटा नहीं है पूरा बड़ा ही व्यू पोर्ट है भाई, सारी सारी इसके अंदर बोले तो वो फीचर्स हैं व्यू पोर्ट वाले। अब ये है किस लिए और इसका यूज क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, एक सेकंड। तो ये व्यू पोर्ट मिल जाता है आपको इसके अंदर, एक मिलता है आपको इसके अंदर कंस्ट्रक्शन स्क्रिप्ट का टैब और दूसरा मिलता है इसके अंदर इवेंट ग्राफ का टैब। अब ये दोनों ग्राफ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैं थ्योरी आपको बताऊंगा, आपकी कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए कुछ प्रैक्टिकल करेंगे तो उसके बाद आपको बहुत इजीली समझ में आएगा, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन और इवेंट ग्राफ को साइड में रखेंगे, व्यू पोर्ट को भी साइड में रखेंगे। ये सब चीजें जब इसमें हम चीजें ऐड करना शुरू करेंगे ना, तब आपको समझ में आएंगी। अभी हमने विंडो समझ लिया, ठीक है। अब जरा एक बात बताओ मेरे को, वेरिएबल्स क्रिएट करने हैं तो कहां पे क्रिएट कर सकता हूं, जल्दी बताओ फटाफट। हाँ समझ में आई, माय ब्लूप्रिंट के अंदर क्रिएट कर सकते हैं क्योंकि वेरिएबल यहां पे क्रिएट होता है। तो चलो पहले वेरिएबल से ही शुरू करते हैं। अगर वेरिएबल क्रिएट करना है और होता क्या है वेरिएबल, सबसे पहली चीज तो ये वेरिएबल्स देखो क्या होता है, कोई भी प्रोग्राम होता है ना, मैं जनरल प्रोग्रामिंग की बात कर रहा हूं, चाहे Python, C plus plus, JavaScript, Java, दुनिया की कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ये लैंग्वेज क्या करती हैं, डेटा लेती हैं, उसको प्रोसेस करती हैं और फिर डेटा क्रिएट करती हैं। बस यही काम कर रहे हैं। कोई भी प्रोग्राम ले लो, यहां तक कि अगर आपका टिकटॉक हो या फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ये सब सब डेटा पे ही खेल रहे हैं भाई। आपका Unreal Engine भी क्या कर रहा है, डेटा ले रहा है फिर डेटा क्रिएट कर रहा है। सब डेटा ले रहे हैं, डेटा इन हो रहा है, डेटा आउट हो रहा है, सब डेटा ही चल रहा है बेटा, समझ रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो डेटा है क्या, अब बताना पड़ेगा ना ये डेटा क्या है। तो डेटा के अंदर सबसे पहले डेटा के टाइप्स होते हैं। अब यहां पे जो वेरिएबल्स में जो डेटा टाइप्स दिए हुए हैं ना, वो डेटा टाइप सब जगह पे सेम ही है। अब मैं एक एक करके बताता हूं। वेरिएबल्स में जाके अगर आपको नया वेरिएबल ऐड करना है तो यहाँ पे प्लस बटन आ जाएगा, यहाँ पे आपने ऐड करना है न्यू वेरिएबल। तो इसको मैं कर देता हूं बू बुल। तो बुलियन करके एक डेटा टाइप होता है। अब बुलियन क्या होता है कि कई बार आपको बोलना है ये यस है या नो है, ये ट्रू है या फॉल्स है, ये होगा या नहीं होगा, मतलब यस या नो की जब भी कंडीशन है, इस फॉर्म में अगर आपको डेटा प्रोवाइड करना है अपने कंप्यूटर को, तो आपको बुलियन डेटा टाइप चूज करना है। आप चाहिए तो स्ट्रिंग ले लो, पर जो चीज जिसके लिए इफिशिएंट है आपको वही यूज करना है, ठीक है। बुलियन आपको तुरंत रिजल्ट देगा। आप इफ और एल्स स्टेटमेंट लगाओगे, स्टेटमेंट बताऊंगा मैं आपको। अगर आप चाहते हो कि अगर मेरा कैरेक्टर की हेल्थ 50% से नीचे हो गई है, if character health less than 50, तो कुछ करो, तो वो चीजें जो भी है ना इफ और एल्स कंडीशन के अंदर। या फिर आपको ये देखना है कि अगर मैं इस गेट पे जा रहा हूं और लाइट बंद है तो लाइट ऑन है या ऑफ है, ये चीज कैसे पता करोगे आप? ये चीज आप बूलियन से पता करोगे। और इसकी जो, जो वैल्यू रिटर्न मतलब मिलती है ना हमको, जो प्रोग्राम में सेव होती है, वो भी बूलियन के टाइप में ही होती है, ठीक है। मैं भी आपको एक एग्जांपल में बता दूंगा। तो सबसे पहले ध्यान देने वाली चीज ये है कि टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है। बूलियन टाइप हो गया आपका ट्रू और फॉल्स, ठीक है। और यहाँ पे कलर्स भी दिए हुए हैं, अनरियल ने बहुत जबरदस्त काम किया है यहाँ पे कलर देके, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ही ना हो। अगर आपकी ये भी समझ में नहीं आ रहा ना कौन सा डेटा कहां पे फिट करना है, तो आप कलर देख लो बस। जो कलर्स है ना, जो रेड है वो रेड में फिट होगा, जो ब्लू है वो ब्लू में, ग्रीन है तो वो ग्रीन में। फिर आता है आपका बाइट, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता हूं, इंटीजर।
इंटीजर क्या होता है, नंबर होते हैं आपके, जैसे one two three four five six seven eleven one lakh fifty lakh, कितना भी बोल दो आप, ठीक है। ऐसे आपके फ्लोट आता है इसके अंदर। फ्लोट क्या मतलब आपके पॉइंट्स में वैल्यू, जैसे कि 0.1, 0.2, जहां पे भी डेसिमल लगने के बाद में जो वैल्यू आ रही है ना, वहां पे होता है फ्लोट। अब फ्लोट की जरूरत क्यों पड़ती है, कई बार क्या होता है ना कि जैसे आपको मान के चलो कोई चीज रोटेट कर रहे हो, अगर आप सिर्फ उसको इंटीजर में रोटेट करोगे तो हो सकता है वो टिक ऐसे घड़ी की तरह जाए, लेकिन अगर आप फ्लोट यूज करोगे तो स्मूथली जाएगी, क्योंकि वो पॉइंट्स में जा रही है। ज्यादा नंबर्स मिलेंगे उसको ज्यादा वैल्यू मिलेगी। ये आपको डिसाइड करना है कि आपको करना है क्या है, ठीक है। नेम हो गया, स्ट्रिंग हो गया। स्ट्रिंग कई बार क्या होता है, हम लोग को टेक्स्ट भी देना पड़ता है, A B C D X Y Z one two three, जो भी आपको देना है, जितने भी आस्काई के कैरेक्टर्स हैं वो आप यहाँ पे फिट कर सकते हो और आप अपना स्ट्रिंग बना सकते हो। सेम टेक्स्ट में भी वही है, लेकिन ये थोड़ा सा लोकलाइजेबल कर सकते हो, इसके अंदर लैंग्वेज वगैरह आप चेंज कर सकते हो। वेक्टर आते हैं आपके, जिसमें थ्री वैल्यूज होती है आपकी, जो कि आपका जैसे X Y Z, rotation value और आपका पोजीशन, इन सब चीजों को अगर आपको स्टोर करके और डेटा को प्रोवाइड करना है अगर, तो वेक्टर यूज करो, ठीक है। रोटेटर भी एक तरीके से ये वेक्टर ही होता है, बस वो रोटेशन के लिए यूज होता है, और ट्रांसफॉर्मेशन है आपको पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्मेशन जिसमें इंक्लूड हो जाता है आपका रोटेशन, स्केल और ट्रांसलेशन, ये सभी मिल जाते हैं आपको। इतने डेटा टाइप्स है, बस ये यूज कर रहे हैं, बाकी धीरे धीरे आपकी समझ में आ जाएंगे, आप अपने आप सीख जाओगे। मेरा काम है आपको स्टार्ट करना है, ठीक है ना, बाकी तो आप अपने आप समझदार हो, कर लोगे, आराम से कर लोगे। तो डेटा टाइप हो गया। अब ये डेटा टाइप का एक छोटा सा एग्जाम्पल देख ले। सबसे पहले जैसे मान के चलो यहाँ पे हुआ, मैंने इसको इंटीजर बनाता हूँ, ठीक है। सिंपल मैथ तो सब जानते हो, ठीक है। अब ये वीडियो देख रहे हो और यहां तक देख लिया तो मैथ तो तुम जानते ही होंगे। तो मैथ में अगर सिंपल फाइव प्लस फाइव करूंगा तो आंसर क्या आने वाला है, टेन आने वाला है, ठीक है। तो यहां पे चलता हूं मैं इंटीजर, जैसे मैंने इसको इंटीजर क्रिएट किया, अब मेरे को क्या है, इसको कुछ वैल्यू देनी है। तो इसको वैल्यू देने के लिए मेरे को पूछता है बेटा डिफॉल्ट वैल्यू चाहिए ना, पहले इसको कंपाइल कर। कंपाइल करेगा तभी तो कुछ वैल्यू डाल सकता है। फिर मैंने इसको कंपाइल किया, सेव किया। अब देखो यहाँ पे मेरे को पूछा है एक डिफॉल्ट वैल्यू मैं डाल सकता हूँ पांच, ठीक है। अब ये मेरा फाइव वैल्यू मैंने इसको दे दी। अब क्या है, ये वैल्यू को मैं यहां से इसको जब भी आपको आप यूज करना है तो सबसे पहले आप आपको इवेंट ग्राफ के अंदर, इवेंट ग्राफ क्या होता है, जब भी आपका गेम प्ले होता है उस टाइम पे ये आपका इवेंट ग्राफ एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे इस बुलियन को लेके आऊंगा और यहाँ पे ड्रैग करूंगा तो ये मेरे से पूछता है बेटा करना क्या है तेरे को, और हमने इसका नाम बुलियन रखा है पर इसकी वैल्यू होनी चाहिए, हटाओ इसको। सबसे पहले इसका नाम जो मैं रीनेम करने के लिए वही फिर एफ टू दबा दो, हो जाएगा इससे रीनेम। तो ये मेरी वैल्यू हो गई वन ए, इसको मैं कर देता हूँ, ये मेरा ए वेरिएबल है। इसको सेलेक्ट करता हूं और ड्रैग करता हूं, ये पूछता है क्या आपको ए को गेट करना है या आपको ए को सेट करना है, मतलब आपको इसमें से वैल्यू लेनी है या आपको इसमें कुछ वैल्यू डालनी है। आपको सिंपल सा फंडा है, गेट और सेट सबको पता है, ठीक है। अगर आपको गेट करना है तो यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, जो वैल्यू उसकी डिफॉल्ट है वो आपको मिल जानी है। अगर आप इसको उठा के लेके आओगे और यहाँ पे बोलोगे सेट, तो यहाँ पे आपको सेट का ऑप्शन आता है और यहाँ पे देखो आपको पूछ रहा है हाँ बेटा क्या वैल्यू सेट करनी है। आप चाहिए तो यहाँ पे भी सेट कर सकते हो डबल क्लिक करके, और यहाँ पे वैल्यू डाल दो जो भी वैल्यू आपको चाहिए। तो सेट फॉर्म में भी आ गया, गेट में ये डिफॉल्ट वैल्यू ले लेगा, बस इतना फर्क है। आपको एक शॉर्टकट भी बता देता हूं गेट और सेट के। अगर आपको गेट करना है तो कंट्रोल प्रेस करके उस वेरिएबल को ड्रैग कर दो, तो आपसे पूछेगा नहीं, डायरेक्ट वो गेट मोड पे आ जाएगा। और ऑल्ट प्रेस करके अगर आप लेके आओगे तो सेट मोड पे आ जाएगा। तो ऑल्ट और कंट्रोल इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे, आपका गेट और सेट वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब देखो इंटरेस्ट बना रहना चाहिए, यहां तक आने के बाद बोरियत नहीं लगनी चाहिए कि यार ये क्या नाटक है, ये हमें ये कैसे यूज में आएगा और इससे हमारा सीन कैसे बनेगा। बॉस मैं आपको सही से बता दूं, ये छोटी छोटी चीजें ही हैं बस जो सीखने वाली हैं, बड़ी चीजें तो अपने आप आ जाएंगी। आप पहले इसी पे फोकस करो। ये मैं क्या कर रहा हूं, आप इसको दस बार रिपीट करके देखो, अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट भी कर देना नीचे, ठीक है। पर इसको समझना जरूरी है, गेट सेट वेरिएबल इनके बिना आपका काम चलेगा नहीं, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। तो आपने किया, ये दो वैल्यू आ गई आपकी। पर फिलहाल के लिए मैं एक काम करता हूं, इसी को दो बार ले लेता हूं। आप दो बार क्या दस बार ले लो, आपकी इच्छा है, आपका वेरिएबल है। आप इसको यहाँ पे ड्रैग कर दो, फिर से ये दो आ गए वैल्यू। अब यहाँ पे एक को कर देता हूं यहाँ पे जैसे फॉर एग्जाम्पल फाइव, और एक को कर देता हूं यहाँ पे टेन कर देता हूं, ठीक है। तो फाइव और टेन हो गई, इनमें वैल्यू है फाइव और टेन की। अब मेरे को क्या करना है, इन दोनों वैल्यूज को ऐड करना है। तो ऐड करके मैं क्या करूंगा, यहाँ पे टैब प्रेस करूंगा और यहाँ पे डालूंगा सम, ठीक है, ओ सॉरी ऐड। अब जैसे आप ऐड में जाओगे ना तो आपको बहुत सारी बहुत सारे मतलब ऑप्शंस दिखाई देंगे, पर हमें क्या ऐड करना है ये मैटर करता है। तो आपने क्या करना है, इंटीजर प्लस इंटीजर को ऐड करना है। ये देखो इंट प्लस इंट। अब देखो यहां पे आपको ये चीज ध्यान रखनी है, ये आपका कलर दिख रहा है, ये कलर अगर मैं फिर से एक और ऐड करता हूं और यहां पे ना इंटीजर की जगह ना कोई दूसरा ले लेता हूं, फ्लोट ले लेता हूं, ठीक है, तो आपको पता चलेगा फ्लोट प्लस फ्लोट। अब देखो इसको थोड़ा जूम हो रहा है, इतना ही जूम हो रहा है, ओके। देखो यहां पे ग्रीन है और ये साइन कलर है, ठीक है। अब ये कलर जो भी है, ये दोनों कलर में आपको डिफरेंस दिख रहा है ना। अगर आप इसको यहां से उठा के इस वैल्यू को अगर इंपोर्ट करना चाहोगे तो ये बीच में कन्वर्ट करेगा इसको, देखो डायरेक्टली नहीं आएगी, देखो कन्वर्जन लग गया इसका। इसने क्या किया, इंटीजर को पहले फ्लोट में कन्वर्ट कर दिया बाय डिफॉल्ट अपने आप ही, ये इंटीजर को फ्लोट में कन्वर्ट कर रहा है। लेकिन अगर सेम वैल्यू को मैं यहां से लाके और अपने इंटीजर वाले में ऐड करूंगा, इसने कोई कन्वर्टर नहीं लगाया। तो कई बार क्या होता है कि अगर आपको वैल्यू ऐड ही करनी है तो जो इनपुट है ना, ये पिन्स होती है, ठीक है, इनपुट पिन होती है, और ये इनपुट पिन्स को अगर आपको अगर जो डेटा टाइप जैसा चाहिए, अब ये देखो ये ये होते हैं डेटा पिन जो यहां पे आपको दिख रही है, ये है डेटा पिन, ठीक है, कलरफुल में जो है, जो भी कलर में होगी वो डेटा पिन है, ठीक है। और जो भी कलर वायर दिख रही है आपको, ये डेटा वायर है, इससे डेटा जाने वाला है, इससे डेटा फ्लो होने वाला है, समझ रहे हो। कलर, कलर मतलब डेटा, कलर पिन मतलब डेटा पिन, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एक व्हाइट पिन भी रहती है, इसको एग्जीक्यूशन पिन बोलते हैं और ये एग्जीक्यूशन के टाइम पे यूज होती है। अभी अपन एग्जीक्यूशन पे आए नहीं है तो अभी अपन बताएंगे नहीं। पहले सिर्फ ये देखो यहाँ पे कलर दिख रहे हैं, दो कलर दिख रहे हैं। पहले ऊपर वाले को हटा देते हैं, हटाओ नहीं चाहिए, हटाओ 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 हटाओ, बिल्कुल नहीं चाहिए। अब आते हैं यहाँ पे, ये हो गया अपना एक वैल्यू प्लस दूसरी वैल्यू को हम यहाँ पे इसमें ऐड कर देते हैं। अभी इसको मैंने ऐड किया, अब इसका आउटपुट आने के लिए रेडी है। हाँ बेटा क्या करना है इसका आउटपुट का, अब ये रिटर्न जो आ रहा है ये आउटपुट को मेरे को प्रिंट करना है कहीं पे। तो मैं क्या करता हूं, टैब प्रेस करके प्रिंट स्ट्रिंग, प्रिंट स्ट्रिंग करेंगे और प्रिंट स्ट्रिंग करके इसको मैं सेलेक्ट करके यहाँ पे डेटा को ऐड कर देता हूं। अब देखो, अब नंबर है आपके पास लेकिन प्रिंट करनी है स्ट्रिंग, तो नंबर से स्ट्रिंग में कन्वर्जन करना ही पड़ेगा, ठीक है। वो ऑटोमेटिकली हो जाता है, तुम्हें क्या को टेंशन लेना यार, अनरियल कर तो रहा है, तुम्हें तो सिर्फ ऐड करना है, तुम्हें तो बस प्रिंट करना है। अगर पॉसिबल ही नहीं है तो ऐड ही नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल यहां से एक पिन उठा लो और यहां पे लाके ड्रैग करने की कोशिश करो, ऐड ही नहीं होगी। अनरियल को पता है, कई सारे आते हैं ऐसे ही जो कहीं पे भी लगाने के लिए, फिट करने के लिए तैयार है, लेकिन वो अलाउ ही नहीं करेगा आपको। बोल देगा बेटे यहाँ पे ये चीज, जो चीज जिसके लिए बनी है वो वहीं जाएगी। ये देखो मना कर रहा है ना, नॉट कंपेटेबल। लेकिन यहाँ पे एग्जीक्यूशन पिन दिख रही है, इसको इससे कनेक्ट कर देंगे, ये कंपेटेबल, हाँ ये सही है, दिस इज वर्किंग। सो उसका मतलब क्या हुआ, अब देखो यहाँ पे आ गया व्हाइट कलर, यहाँ पे आ गया अलग अलग कलर दिख रहे हैं आपके। ये सिंपल व्हाइट कलर में जो भी है ये एग्जीक्यूशन पिन है। देखो कोड जब भी एग्जीक्यूट होता है कास्केडिंग वे में होते हैं। कास्केडिंग अगर आपको नहीं पता, झरना पता है, झरने को कास्केड बोलते हैं, ठीक है। तो झरना कैसे गिरता है, ऊपर से नीचे गिरता है, ठीक है। तो कोड भी ऐसे ही होता है, एग्जीक्यूट होता है ऊपर से नीचे एग्जीक्यूट होते हुए आता है, ठीक है। लेकिन अब यहां पे तो तुम्हारा कोई लाइन तो लिख नहीं रहे, तो अब इसको क्या ऊपर है और क्या नीचे है ये कैसे पता रहेगा, समझ रहे हो। तो आप जब भी कोई लाइन एग्जीक्यूट करते हो तो लाइन वन एग्जीक्यूट होती है, लाइन टू एग्जीक्यूट होती है, आपके कोड की line by line code execute होता हुआ जाता है और किसी भी लाइन पे एरर आ गई वहीं पे वो रुक जाता है। अनरियल के अंदर अगर आप ब्लूप्रिंट यूज कर रहे हो तो ये कहानी चलती है आपकी लेफ्ट से राइट में। ये होता है एग्जीक्यूशन का स्टाइल, ये मतलब इसकी लाइन है, पहले आपकी ये लाइन एग्जीक्यूट होगी फिर दूसरी होगी। अब आपका ये तो फंडा तैयार हो गया, ये प्रिंट चाहिए आपको, लेकिन प्रिंट कब चाहिए, तो मैं कहता हूं यहाँ पे काफी सारे इवेंट्स होते हैं। अब देखो इवेंट का मतलब क्या है, जैसे आप इवेंट जाते हो, जैसे कुछ ना कुछ सॉन्ग्स के इवेंट्स होते हैं, ठीक है ना, कभी कभार गेम्स के इवेंट होते हैं। अब ये भी वही इवेंट है, मतलब कुछ इवेंट होगा तभी तो कुछ होगा, यहाँ पे भी वही वाली बात है ना। अब इवेंट मैं ये कह रहा हूं कि मेरा जब भी गेम शुरू होगा ना तभी मेरा ये एग्जीक्यूट हो जाए और मेरे को प्रिंट होके इसका सम का रिजल्ट जो भी है मेरा आ जाए, ठीक है। अब इसको एग्जीक्यूशन पिन में मैं इसको ऐड कर देता हूं, बाकी के ये दोनों है ना अभी फिलहाल के लिए मैं हटा देता हूं क्योंकि इनकी जरूरत अभी पड़ेगी नहीं, ठीक है। अब चलता हूं मैं यहाँ पे, ये भी मेरा कनेक्ट हो गया, सब कुछ ठीक है। <clears throat> एक चीज मैं कर देता हूं यहाँ पे सेट, ये जो है ना सिर्फ दो सेकंड के लिए ओपन होगा, दो सेकंड तो हमें वहां पे जाने में ही लग जाएंगे, तो इसको मैं दस सेकंड कर देता हूं। दस सेकंड तक मेरा ये प्रिंट होगा, उसके बाद अपने आप गायब, ठीक है।
अब यहाँ पे वार्निंग आ गई, एक सेकंड, ओके वार्निंग क्या कह रहा है, वार्निंग कह रहा है कि बॉस यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। यहाँ पे बोलता है कि pin execution pin is not connected here. अभी ये बोलता है कि बॉस ये तुम्हारा इसके अंदर एग्जीक्यूशन पिन भी डालना जरूरी है। अब देखो यहाँ पे अपन एक काम करते हैं, फिलहाल के लिए एक इसको लेते हैं एंड then यहाँ पे हमारे पास वैल्यू है ना, फाइव में टेन ऐड करना था ना, तो हम टेन यहाँ पे ले लेते हैं सिंपल। और टेन लेने के बाद में हम ये इसको कंपाइल करेंगे, वो फिक्स हो गया, सेव किया। अब चलता हूं मैं अपने गेम मोड पे और प्ले करता हूं। तो जैसे ही मैंने प्ले किया इसको, कुछ देखा, कुछ भी नहीं देखा। मेरी वैल्यू चाहिए ना मेरे को, जो प्रिंट करना है मेरे को, तो मैंने क्या करना है, फिर से बीपी डेमो पे जाएंगे और, और बीपी डेमो पे जाने के बाद में print screen, everything is cool, print screen duration and test duration should be fifty, पचास सेकंड के लिए इसको रखते हैं, <clears throat> ठीक है। कंपाइल, सेव और इवेंट बिगिन प्ले, ये बिल्कुल सही है। अभी चलता हूं मैं फिर से इसको प्ले करता हूं, ठीक है। ओके, वन मोर थिंग, ये जो हमारा बीपी डेमो है ना, इसको अपने को एक बार सीन में और ड्रैग करना है, क्योंकि आपका जो ब्लूप्रिंट आपने बनाया ना सीन में तो आया नहीं। अब देखो यहाँ पे आ गया ना, फिफ्टीन लिखा हुआ आ रहा है। सो, इस तरीके से क्या है, अब ये वो सिक्सटी सेकंड तक रहेगा, उसके बाद में अपने आप गायब हो जाएगा। यहाँ पे आप कुछ भी वैल्यूज भी लेके आ सकते हो, अपने कैरेक्टर्स की वैल्यू लाके प्रिंट करके देख सकते हो, बट सिंपल, पहले चीजों को सिंपली समझेंगे फिर कॉम्प्लिकेटेड बनाएंगे। तो इसमें हमने अभी क्या क्या चीजें सीखी, नोड्स को कनेक्ट किया जाता है पिन्स के थ्रू, ये एग्जीक्यूशन पिन हो गई, ये डेटा पिन हो गई, अलग-अलग तरीके का डेटा, अलग-अलग तरीके की वायर्स के कलर जो है उनके एग्जीक्यूशन पिन, ये डिफाइन करते हैं कि ये आपस में कैसे कनेक्ट होंगे, ठीक है। अच्छा, अब मैं बताता हूं इसके अंदर कंपाइल, सेव, ये हो गया क्लोज एंड, uh, Unreal Engine को ये जो आपका, uh, ब्लूप्रिंट आपका यहाँ पे क्रिएट हुआ है, इसको हमने यहाँ पे ऐड कर दिया। आप इसको डुप्लीकेट भी कर सकते हो जितनी बार भी आपको डुप्लीकेट करना है, ठीक है। मैं और देखना चाह रहा हूं कि इसमें बेसिक्स में और आपको क्या बता सकूं। हाँ, एक चीज और, अगर आपको और भी नोड ऐड करने हैं, ये तो हो गया आपका वेरिएबल क्रिएट करने का, आपको और एक्स्ट्रा नोड लेके आना है, आप राइट क्लिक कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे नोड्स मिलेंगे। इन सारे नोड्स को आप सेलेक्ट करके जो भी है आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। अब देखो जो भी नोड्स आपके आ रहे हैं ना, यहाँ पे भी कलर दिखा हुआ है। अब ये कलर का मतलब क्या है कि इसको इंटीजर चाहिए, ये कलर का मतलब ये है इसको बुलियन चाहिए, समझ, समझ रहे हो? ये देखो ये रेड है मतलब इसको बुलियन चाहिए। आप, आप जब भी उसके पास पिन के पास जाओगे ना, वो आपको डेटा टाइप बता देगा कि आपको कौन से टाइप का डेटा चाहिए इसके अंदर में। वेरी सिंपल है, एक बार में आपको समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं इसके अंदर, ठीक है। अब मैं चलता हूं इसके अंदर, मैं बताता हूं आपको कि जैसे कई बार क्या होता है कि आपने ना, आपके काफी सारे नोड्स हो गए, आपने ये आपको नोट्स यहाँ पे एक तो राइट क्लिक करके लेके आ सकते हो, टैब प्रेस करके यहाँ पे पूरी लिस्ट आ जाएगी, आप सर्च कर सकते हो इसके अंदर। जैसे कि आपने कुछ सर्च करना है, जैसे टेक, ठीक है, इवेंट टिक लेके आना था तो आपने ये लेके आ गए। तो और आपके पास यहाँ पे एक पैलेट विंडो भी रहती है, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये पैलेट विंडो के अंदर क्या रहता है कि ये जितने भी लाइब्रेरी है ना, ये सब आपके सामने रहती है और आपके जो भी आप फ्रीक्वेंटली यूज करते हो ना, वो सब यहाँ पे लेके आ सकते हो। और इधर से आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और आपका काम हो गया, सिंपल। ये फिर से यहाँ पे लेके आते हैं, इधर कितने भी आप लेके आओ, लेकिन इवेंट बिगिन प्ले ऑलरेडी है। एक, एक, एक ब्लूप्रिंट के अंदर एक ही इवेंट क्रिएट कर सकते हो आप, ठीक है ना। आप बार बार ये सेम इवेंट लेके नहीं आ सकते। उसके बाद में आपने ये, ये काफी सारे नोड्स हो गए आपके पास। अब इन सभी नोड्स को सेलेक्ट करके आप सी प्रेस कर दो, तो आप सी प्रेस करोगे तो उसके बाद में क्या होगा कि दिस इज, आप कमेंट भी कर सकते हो, this is my VFX pipeline demo nodes, ठीक है। तो क्या रहता है, कई बार क्या रहता है, अगर आप अपना जो ब्लूप्रिंट है ना, अगर अपनी टीम के साथ शेयर कर रहे हो ना, तो ये, ये कमेंट बॉक्स है ना, काफी इजी रहता है। और देखो आपने अपने सारे नोड्स को मूव भी कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आती इसके अंदर, ठीक है। और भी तरीके हैं, आप इसको सेलेक्ट करके, पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ये नहीं चाहिए फिलहाल के लिए। अभी इसको सेलेक्ट करके करता हूँ डिलीट। अगर आपके पास ये ऐड करने वाला जो फंडा है, आपने कुछ नोट्स बनाया, आप क्या कर सकते हो, इनको सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करने के बाद में ये मैक्रो ऐड की है, और वही ना, आपने क्या करना है, इनको सेलेक्ट करना है, ठीक है। और सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको ये को ऑर्गेनाइजेशन लिखा है ना, तो यहाँ पे आप इनको ऐड और कोलैप्स ये सब कर सकते हो। तो आपने क्या किया, उन सभी जो भी आपका जो अंदर रेसिपी आपने पकाई थी उसको आपने कोलैप्स कर दिया एक ग्राफ के अंदर। अभी आप जब इसको ओपन करोगे ना तो ये ओपन हो गया। एक तरीके से आपने क्या किया, उन सभी नोड्स को ऑर्गेनाइज कर दिया। देखो दोस्तों, जब भी आप कभी भी Unreal Engine के अंदर Blueprints में काम करोगे ना, अगर आपका नोड्स वगैरह ऑर्गेनाइज नहीं है ना, तो फिर पता है क्या है, आपकी टीम ना स्ट्रगल करती रहेगी हमेशा, वो ढूंढती रहेगी यार क्या है। इसके अंदर भी जाके आप सी प्रेस करके और बना सकते हो। बेसिकली करता वही है, इसका एक इनपुट है और आउटपुट है, जो भी आप करना चाह रहे हो वो उसका इनपुट आउटपुट यहाँ पे मिल जाएगा आपको, एंड then उसके बाद में इवेंट ग्राफ में। तो बेसिकली आप इसका नाम दे सकते हो दिस इज, या आपने इसका नाम देना है my add, my add nodes. तो ये आपने अपना एक खुद का नोड बना लिया, ठीक है, आपका नोड बन गया। इसको मैं कर देता हूँ जैसे कुछ भी दे दो, VFX Pipeline, समझ गए। तो नेक्स्ट टाइम क्या है, अब इसको आपको डिस्कनेक्ट करना है, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो ऑल्ट प्रेस करके और क्लिक कर दो उसके ऊपर। जैसे आप ऑल्ट प्रेस करके लाइन के ऊपर क्लिक करते हो ना, तो वो डिस्कनेक्ट हो जाती है। और अगर आपको फिर से कनेक्ट करना है तो क्लिक करके वहां पे कनेक्ट कर दो। और अगर आपको इसको कनेक्ट कर रहे हो लेकिन उसके बाद में अगर आपको इसको ऊपर वाले में ऐड करना है या कहीं और पे ऐड करना है, आप कंट्रोल प्रेस करके क्लिक करो तो उसके बाद में क्या है कि आप इसको डायरेक्टली इसके जो लास्ट एज है ना उसको पकड़ के और जिधर भी चाहिए वहां पे जाके इसको ऐड कर सकते हो, ठीक है ना।
बहुत इजी है यार, बस थोड़ा सा दिमाग लगा लो और थोड़ा सा समझ लो कॉन्सेप्ट्स को, बस आपका काम हो जाएगा पूरा। ठीक है, अब चलता हूं मैं इसके अंदर और भी इंटरेस्टिंग चीजें वो दिखाने के लिए। आपने क्या किया, आपने कोलैप्स कर लिया, उसके बाद में फंक्शंस भी आप क्रिएट कर सकते हो। जैसे आपने क्रिएट न्यू फंक्शन, और ये आपका एक नया फंक्शन बनता है। और फंक्शंस देखो, ये थोड़ा सा प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट है। फंक्शंस जब भी आप क्रिएट करते हो तो फंक्शंस आपको कुछ वैल्यू रिटर्न करता है और फंक्शंस आर्ग्यूमेंट भी लेता है, मतलब उसके अंदर आप इनपुट आर्ग्यूमेंट्स दे सकते हो एंड then output return भी दे सकते हो। तो यहाँ पे सेम चीज है, आप इनपुट क्या पैरामीटर लेने, लेना चाहते हो इसमें से, और जैसे this is my value A, then इसको इंटीजर बना देंगे और यहाँ पे बनाएंगे एक और parameter, this is my value B, और ये भी इंटीजर ही रहेगा और आउटपुट ऐड कर देंगे इसका, ये इसका रिटर्न नोड से इसका आउटपुट आ जाएगा। इसको कंपाइल सेव करेंगे, ये मेरा फंक्शन बना। ठीक है, ये रहा मेरा फंक्शन, इसको मैं फिर से F2 press करता हूं और ये मेरा ऐड, ऐड फंक, तो ये फंक्शन ऐड करने के लिए हमने ऐड कर दिया। इसको कंपाइल करेंगे, सेव करेंगे। उसके बाद में चलते हैं अपने बीपी डेमो इवेंट ग्राफ के अंदर। तो क्या हुआ, हमारा ये फंक्शन मैंने जो क्रिएट किया ना, अब ये मैं सीन में लेके आ सकता हूं बार बार। अब देखो ये मेरा फंक्शन जो है ना, ये मेरा खुद का बनाया हुआ फंक्शन है, और ये भी देखो इस, ये पूरा आपको, आपने इसके अंदर ए और बी की वैल्यू देनी है और आपका काम बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अभी फिलहाल मैं क्या करता हूं, मेरा जो वेरिएबल था ना, ये वेरिएबल, अरे यार सेलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो, इसको कर दो गेट, इसको डाल दो ए के अंदर, ठीक है, और इसको सेम को डाल दो बी के अंदर। और इसके बाद में जो इसका आउटपुट है, इसके आउटपुट को जो भी निकल के आ रहा है, ये न्यू पैरामीटर इसलिए दिख रहा है, आप इसके अंदर जाओगे ना क्योंकि न्यू पैरामीटर है, तो आप इसको, इसको रीनेम कर सकते हो। आप इसको बोल दो कि भाई ऐसा है तू आ, एक सेकेंड, डिस्क्रिप्शन, कैटेगरी, कैटेगरी आपको तब यूज करनी पड़ेगी जब आप इसको बाहर लेके जाओगे, ठीक है। ये आपका आ गया न्यू पैरामीटर, यहाँ पे आप इसको डाल दो दिस इज माय रिजल्ट, ठीक है, ये आपका रिजल्ट हो गया, ए और बी उसका रिजल्ट, कंपाइल इवेंट ग्राफ। अब देखो यहाँ पे बोला है आप पहले ए दे दो और बी दे दो और उसका रिजल्ट मेरे से प्रिंट करा के ले लो। और यहाँ पे आप प्रिंट स्क्रीन डाल दो फिर से, और प्रिंट स्क्रीन डाल के और आपने ये इसमें कनेक्ट करोगे तो अपने आप कन्वर्जन भी ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने खुद के नोड्स क्रिएट कर सकते हो, समझ रहे हो। तो फंक्शन क्रिएट करना है वो ऐसे क्रिएट कर सकते हैं आप, इनको रीयूजेबल बन जाता है आपका। देखो आप ऐड फंक को आप कितनी बार भी लेके आओ, बार बार लेके आ सकते हो, लेकिन ये जो आपने कोलैप्स किया ना, इसको आप क्या कर सकते हो, दोबारा कहीं पे नहीं लेके नहीं आ सकते, इसकी समस्या ही है। तो इसलिए फंक्शन बना के आप चीजों को ज्यादा बेटर यूज कर सकते हो अगर आपको यूज करना है तो।
नहीं करना तो कोई बात नहीं। अच्छा ठीक है, अब चलता हूं मैं इसके अंदर और कुछ इंटरेस्टिंग चीजें देखने के लिए। देखो इसके अंदर कुछ नोड्स ऐसे हैं जो कि आपको जरूरत पड़ने वाली है। वो नोड्स में सबसे पहला जो नोड्स है वो है ब्रांच। ब्रांच नोड क्या होता है? ब्रांच नोड बताता है कि बॉस कोई कंडीशन होगी, अगर मैं यहां पे आऊंगा और मेरी जो पॉइंट लाइट है अगर वो ऑफ है तो वो ऑन हो जाए। अब पॉइंट लाइट है कहां और यहां पे कैसे लेके आ सकते हैं? फॉर एग्जांपल ये ब्लूप्रिंट है, इस ब्लूप्रिंट के अंदर आपको कुछ एक्टर्स ऐड करने हैं, हम एक पॉइंट लाइट को ही ऐड करते हैं इसके अंदर, ठीक है। ऐड कंपोनेंट में जाएंगे और पॉइंट लाइट में जाएंगे। ये मेरी एक पॉइंट लाइट यहाँ पे क्रिएट कर दी और एक यहाँ पे ऐड कंपोनेंट और यहाँ पे एक प्लेन ऐड कर देता हूँ, ठीक है। प्लेन भी आ गया यहाँ पे, इसको स्केल कर देंगे। स्केल स्केल करने के सारे फंडे बिल्कुल सेम ही है, आर प्रेस करके और स्केल कर लो। और पॉइंट लाइट कहाँ गई हमारी, ये रही, तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। आजा भाई, या प्लेन को और बड़ा करेंगे, आर, ठीक है, बहुत बढ़िया। Point light W W press करके इसको मूव करेंगे, ठीक है। आपकी लाइट क्रिएट हो गई, आपने एक प्लेन क्रिएट कर लिया इसके अंदर में। अब उसके बाद में चलता हूं मैं, ये जो लाइट है ना, पॉइंट लाइट है ना, इसकी कुछ पैरामीटर्स को यहाँ पे लाके क्वेरी करना चाहता हूं। तो आपने क्या करना है ना, यहाँ पे जब भी आप कंपोनेंट कोई भी ऐड करोगे ना, आप जब भी इसको सेलेक्ट कर लो और राइट क्लिक करोगे ना, तो उस पॉइंट लाइट से रिलेटेड जितने भी फंक्शंस होंगे वो सब यहाँ पे आपको पहले दिख जाएंगे। यहाँ पे चलते हैं इसके रेंडरिंग में, और रेंडरिंग में आपसे पूछ रहा है इज विजिबल, आपको यही तो चाहिए, क्या ये विजिबल है कि नहीं है? पर अपने को विजिबल नहीं चाहिए, अपने को कुछ और चाहिए। जैसे कि आ, जैसे कि लाइट्स में जाके यहाँ पे जाके इसको देखेंगे, इसकी कुछ और values, for example intensity, intensity तो ऑन ऑफ करने के लिए is visible is the right option. तो let's take this is visible. तो जैसे ही पॉइंट लाइट है, पॉइंट लाइट के अंदर से इसने इज विजिबल करके जो इसका जो कंपोनेंट है उसको यहाँ पे लेके आए, और इसकी वैल्यू देखो क्या आ रही है, इसकी वैल्यू आ रही है बुलियन में, रिटर्न कर रहा है बुलियन। अब ये बुलियन हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। अब ये सिंपल सी क्वेरी करेगा कि बस अगर मेरी पॉइंट लाइट है, अगर वो विजिबल है, ऑन है तो ये करना है, ऑफ है तो ये करना है। अगर मेरी लाइट ऑफ है, ऑफ है तो फॉल्स वाली कंडीशन हो जाएगी, विजिबल नहीं है, ऑन है तो ये। और जब भी आपको इसको कनेक्ट करना है और कौन सी कंडीशन में करना है, एग्जीक्यूशन पिन जब तक कनेक्ट नहीं करोगे वो काम नहीं करेगी, ठीक है। तो ये आपका इफ और एल्स स्टेटमेंट, if condition के लिए आपको इसके अंदर ब्रांच यूज करते हैं। आप इसके अंदर फॉर कंडीशन भी यूज कर सकते हो, फॉर लूप भी लगा सकते हो, फॉर ईच आप इसके अंदर फॉर ईच मिल जाता है और इसके अंदर आपको फॉर लूप भी मिल जाता है। देखो लूप्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आपको कोई चीज रिपीटेटिव वे में करनी है, करते ही रहना है जब तक कि कोई आपको कोई आइटम जितने भी लिस्ट के अंदर हैं उन सबको प्रोसेस करना है, तो वो आपको प्रोसेस कराने के लिए for loop, for each loop, ये सब बहुत ही हेल्पफुल रहते हैं आपके, ठीक है। अगर आपके पास दस कैरेक्टर है, आप चाहते हो कि सारे दस के दस कैरेक्टर्स की हेल्थ जाके मैं चेक करके आऊं, तो आपने फॉर ईच लूप ही लगाना पड़ेगा उस कंडीशन में, समझ रहे हो। तो ओके, अब चलते हैं अपने एग्जाम्पल पे। इसको मैं करता हूं क्लोज। बेसिक में जितना था वो सब समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो फिर से देख लो इस वीडियो को, और तब भी प्रॉब्लम है तो कमेंट करो फटाफट, क्योंकि अब आपको जो वीडियो देखोगे, अब आप इसके बाद का जो वीडियो देखोगे सेकंड वीडियो, उसके अंदर अब हम एक काम करेंगे, ये ब्लूप्रिंट क्रिएट करेंगे, क्योंकि काफी सारी चीजें क्या है ना कि जब तक एग्जाम्पल सामने नहीं होगा ना आपको समझ में ही नहीं आएगा, ठीक है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया तो, और इस वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, और कमेंट करो अगर आपको कुछ और भी इसके अंदर जानना है तो। अब मैं चलता हूं अपने सेकंड वीडियो पे, और सेकंड वीडियो के अंदर हम ये बनाएंगे ब्लूप्रिंट, जिसके अंदर हम ये ग्लास डोर क्रिएट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो मिलता हूं अपने अगले वीडियो में।